जय हिंद। Pak Media की नई नई लेटेस्ट वीडियोज़ देखने के लिए कृपया Dk Yadav news को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियोज़ को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
एक के बाद एक ये जो दौरे हो रहे हैं, मुलाकातें हो रही हैं Pakistan की अमेरिकन लीडरशिप के साथ, ये वो सिलसिला था जो बड़े अरसे से ठप था। जब Imran Khan साहब वज़ीर आज़म थे, अमेरिका की एक वाज़ेह पॉलिसी नज़र आती थी। हम इस बात में उलझे हुए हैं ना कि ये साजिश हुई या नहीं हुई।
मसरूफ़ थी, विज़िट पोस्टपोन हो गया। फिर मार्च अप्रैल की बात आई। मार्च अप्रैल में आपको पता है कि Pakistan में एक सियासी तूफ़ान आया हुआ था क्योंकि तहरीक अदम एतमाद आ गई थी Imran Khan.
अब जनरल कमर जावेद बाजवा वहां पर हैं अमेरिका में, और पांच दिन का दौरा है। ऑफिशियली तो कोई कुछ भी नहीं कहा जा रहा, आईएसपीआर बोल ही नहीं रहा इस बात पर।
देखें, आ, मेरे ख्याल में आरजू ये स्टेज शो का स्टेज शो का आखिरी ड्रामा है, ये आखिरी किस्त चल रही है और हम नजदीक पहुंच चुके हैं जिस कंक्लूजन पे जो चल रहा था। आ, कहते हैं हालात ठीक होने से पहले मजीद खराब होते हैं, वही वही हो रहा है इस वक्त। हम उस खराबी को, ये अच्छा खुश आइंद बात है। आ, एक तो जिस तरह बताया कि मुझे
साजिश जो है उसका हदफ सिर्फ Imran Khan की ज़ात नहीं थी, वो तो प्राइम मिनिस्टर थे, ज़ाहिर है कि उन्होंने होना था। वो जो पॉलिसी लेकर चल रहे थे, साजिश तो है उस पॉलिसी के ख़िलाफ़। साजिश है कि Pakistan के पर कुतरे जाएं, Pakistan को चीन की बैसाखी बनने से रोका जाए, चीन को इन जो उसका ग्रोइंग इन्फ्लुएंस है आलमी सतह पर, उसका जो असर रसूख बढ़ रहा है उसको कम करने का एफर्ट है। अब अपने तौर पर उन्होंने ये कहा कि हमें तो Pakistan की बहुत परवाह है, Pakistan एक कर्ज़े के शिकंजे में, एक डेट ट्रैप में फंस रहा है। चीन ने ऐसी शराइत पर Pakistan को कर्ज़े दिए हैं और वो क्योंकि हमारे सामने मुआहदे नहीं हैं तो Pakistan तो फंस जाएगा। हर टाइम दे दिया, एक तस्वीर उतरवाने का मौका दे दिया, उस पर बड़ा खुश हो गए हम पाकिस्तानी। हमारे वज़ीर ख़ारजा के साथ बड़ी मुलाकात कर ली वाशिंगटन में, स्टेट डिपार्टमेंट में। हमारे जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं वो इस वक्त दौरे पर मौजूद हैं। लेकिन मुतालबा क्या रखा है कि आप चीन के साथ, आप हमसे मांग रहे हैं, आप चीन से मांगें, चीन से पैसे मांगें, हमसे आ, बाद में आप पैसे मांगिएगा। दूसरा, उन्होंने ये भी एक छोटी मोटी जो है वो इमदाद का ऐलान करने के बाद ये भी कहा कि आप रीस्ट्रक्चर करें। अब रीस्ट्रक्चरिंग का मतलब ये है कि हमें ये कहा जा रहा है कि चीन के साथ जो मुख्तलिफ मुआहदे हैं Pakistan के, जो एग्रीमेंट्स हैं, जो लोन्स हैं, सॉफ्ट लोन्स हैं, मुख्तलिफ मुआहदे हैं, उनकी टर्म्स को तब्दील किया जाए। Pakistan बैठे चीन के साथ दोबारा से ये जो सी पैक के मुआहदे हैं इनके इनके बखिए उधेड़े जाएँ, इनके टर्म्स को जो है वो तब्दील कर दिया जाए।
शराइत जिनके ऊपर Pakistan के ये मुआहदे हैं, ये बड़ा ख़तरनाक मुतालबा है। और इसका मतलब डायरेक्टली ये है कि Pakistan अगर इस किस्म का मुतालबा चीन के सामने रखता है तो इसका मतलब ये है कि चीन जो है उसके और Pakistan के दरमियान बदगुमानी भी पैदा होगी, दूरियां भी पैदा होंगी। अब इस हवाले से जो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि चीन का जो दफ्तर ख़ारजा है उसने क्या रद्द अमल दिया। ए एफ पी ने सवाल किया चीनी तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा से और उसमें उन्होंने सवाल वैंग वेनबिन से क्या किया। उन्होंने कहा कि जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा हैं एंटनी ब्लिंकन, उन्होंने Pakistan से मुतालबा किया है कि वो चीन से कर्ज़े में रियायत मांगे ताकि Pakistan सैलाब की सूरत हाल से निमट सके। क्या क्या चीन Pakistan को कर्ज़ों के मामले में कोई रिलीफ देने का सोच रहा है? उसके ऊपर वैंग वेनबिन कहते हैं कि जब से फ्लड्स आए हैं Pakistan में, सैलाब आया है, चीन ने Pakistan की इमदाद के लिए फौरी तौर पर ऐलानात किए, क्योंकि चीन Pakistan को अपना एक दोस्त, करीबी दोस्त हमसाया मुल्क समझता है। चीन की हुकूमत ने 400 मिलियन आर एम बी की वर्थ की जो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है, इंसानी बुनियादों पर जो इमदाद दी जाती है, उसका ऐलान किया, वो भिजवाई। चीन की सिविल सोसाइटी इस वक्त आ, अपने जो रिलीफ एफर्ट्स हैं उसके लिए भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है और हम ये सब कुछ करते रहेंगे ताकि Pakistan सैलाब की सूरत हाल से निमट सके और जो तामीर नौ का काम है वो जल्द अज़ जल्द मुकम्मल किया जा सके। उसके बाद उन्होंने कहा कि चीन और Pakistan के दरमियान तो एक fruitful economic and financial cooperation मौजूद है, एक बड़ा ही जो है वो ज़बरदस्त किस्म का मुआशी तआवुन है। The Pakistani people know it best, कि Pakistan के लोगों को इस बात का बहुत अच्छे से पता है कि हमारे और चीन के ताल्लुक किस किस्म का है। Instead of passing unwarranted criticism against Pakistan China cooperation के एक दो सॉवरेन स्टेट्स के दरमियान जो तआवुन मौजूद है, दो खुद मुख्तार रियासतों के दरमियान, उसके ख़िलाफ़ गैर ज़रूरी तनकीद करने के बजाय ये बेहतर होगा कि अमरीका अपने तौर पर Pakistan की हकीकी मदद करे ताकि उसका फ़ायदा Pakistan के अवाम को हो सके। ये बड़ा रद्द अमल है क्योंकि जो लोग डिप्लोमेसी को समझते हैं उनको मालूम है कि जब थर्ड सॉइल पर बैठकर आप किसी और मुल्क का नाम बायलैटरल मीटिंग में एक तीसरे मुल्क का नाम लाते हैं तो ज़ाहिर है कि उसमें बहुत ज़्यादा नागवार जो है, उस नागवारी के जज्बात जो हैं वो उभरते हैं।
साहब के खिलाफ और गवर्नमेंट चेंज हो गई, फिर वो विजिट पोस्टपोन हो गया। अगस्त में भी फिर प्लान था जब कमर जावेद बाजवा गए थे बरतानिया के दौरे पे, वहां से शायद वो अमेरिका चले जाएं, वो भी फिर विजिट नहीं हो सका। अब बाकायदा तौर पर फाइनली वो अमेरिका जा चुके हैं और ये विजिट जो हो रहा है वो जो अमरीकी वज़ीर दिफा हैं उनकी दावत पे हो रहा है। तो कम अज़ कम अमेरिका से जो सिग्नलिंग आ रही है वो ये कह रहे हैं कि एक लॉन्ग ओवरड्यू विजिट था और इसका कोई Pakistan की जो डोमेस्टिक सिचुएशन है कम अज़ कम उससे कोई ताल्लुक नहीं है।
लेकिन आपने जो स्टार्ट में पॉइंट रेज किया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आर्मी चीफ।
और सिर्फ कंफर्मेशन दे रहे हैं, वो भी प्राइवेटली, कि जनाब चीफ साहब वहां पे पहुंच गए। और जब मुलाकातें होंगी तो गालिबन फिर डेफिनेटली कोई ना कोई ट्वीट आएगा, लेकिन वो भी एक बेनाइन सा होगा। अंदर की बात जो है, जो मामला डिस्कस हो रहे हैं, वो आपको नहीं बताए जाएंगे, ना मुझे बताए जाएंगे। अब ऐसी सूरत हाल में जबकि ये बताने की कोशिश की जा रही है अमेरिका को कि हम सूरत हाल को कंटेन कर लेंगे, हम आप हमें चलने दें हमारी मर्जी से, और हम इमरान खान का जो फिनोमिना है उसको हम समझ जाएंगे। ये पीडीएम की क़यादत यहाँ पर हमें कहती हुई नजर आ रही है। अब अमेरिका जो है वो डेफिनेटली Pakistan में अपनी मर्जी की हुकूमत चाहता होगा, अपनी मर्जी
In less than two months now वो रिटायर हो रहे हैं और इस इस मौके के ऊपर उनका वहाँ पे जाना, ये इसकी एक अपनी एक इम्प्लीकेशन भी और इसके माइन इसके मुख्तलिफ लोग इसके मुख्तलिफ इसके मतलब निकालेंगे। क्या माजी में ऐसी कोई प्रैक्टिस रही है या कोई ऐसी कोई ट्रेडिशन हो, प्रेसिडेंट हो कि army chief, outgoing army chief जो है वो गए हों अमेरिका के दौरे पे?
I can't exactly recall कि ऐसी कोई ट्रेडिशन है कि, क्योंकि uh, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये फेयरवेल विजिट है, लेकिन मैंने आपको कॉन्टेक्स्ट बताया कि वजह ये थी कि लॉन्ग ओवर ड्यू विजिट था, लेकिन मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर विजिट नहीं हुआ। और मेरा ये सवाल भी हुआ कि अगर वाकई आर्मी चीफ जो है रिटायर हो रहे हैं तो क्यों अमेरिका एक ऐसे आर्मी चीफ को जो दो माह।
के मामलात जिस तरीके से इस खित्ते में उन्हें चाहिए कि Pakistan का रोल क्या हो, उसी हवाले से वो बातचीत कर रहे होंगे। लेकिन इसके साथ साथ जितना मैं समझता हूं अमरीकी इस बात को भी मद्देनजर रख रहे होंगे कि इस वक्त मुल्क में जो पॉपुलर पार्टी है उसका उसको कैसे हैंडल और कैसे डील किया जाए, क्योंकि अगर इमरान खान ने कोई एहतजाजी तहरीक चला दी या लोग अगर सड़कों पर निकल आए तो फिर क्या किया जाएगा। लेकिन 25 मई के वाक़ये के बाद जिसमें बहुत ज्यादा शैलिंग की गई, मारा पीटा गया, गिरफ्तारियां हुई, पीडीएम के लोग ये कह रहे थे कि देखें जनाब, जितनी बड़ी भी सपोर्ट इमरान के साथ है लेकिन हमने उसको कंट्रोल कर लिया। और यही बात हमें एस्टेब्लिशमेंट के लोग भी करते हुए नजर आ रहे थे कि हम बिल्कुल इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं और कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन कल रात जब इमरान खान की गिरफ्तारी की वारंट की खबर आई तो उसके बाद बगैर किसी कॉल के लोग जितनी बड़ी तादाद में पिंडी इस्लामाबाद में निकले, बनी गाला पहुंचे, लाहौर लिबर्टी चौक पहुंचे, कराची में पहुंचे, हैदराबाद में, पेशावर में, सखर में, सरगोधा में, फैसलाबाद में, पूरा Pakistan उबल पड़ा रात और लोग सड़कों पर आ गए। ये एक फिनोमिना जो है ये इस हुकूमत के लिए भी गैर मुतवक्को, जो इस वक्त न्यूयॉर्क और वाशिंगटन में जो लोग आए हुए हैं, जनरल कमर जावेद बाजवा अपने सीनियर जो क़यादत है उसके साथ वहां पर मौजूद हैं। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं।
वो ये फिनोमिना उन सब के लिए गैर मुतवक्को था कि।
के बाद चेंज ऑफ कमांड हो जाएगी तो उनसे इंटरेक्ट करेगा। तो वहाँ पे अमेरिका में जो मेरे ज़राए हैं उनका ये कहना था कि जो Pakistan और अमेरिका के ताल्लुकात, ख़ास करके जो दिफाई सतह पर पेंटागन और जीएचक्यू के ताल्लुकात हैं वो इंस्टीट्यूशनलाइज्ड हैं, तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आर्मी चीफ अगर तब्दील भी हो जाते हैं, क्योंकि उनके इस दौरे के साथ कुछ और भी ऐसे जो लोग हैं वो जा रहे हैं, बल्कि गए हैं। जो मेरी इत्तला है कि DGISI जो हैं वो भी उनके साथ शरीक हैं, जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं, बड़ी अहम पोजीशन होती है आर्मी चीफ के बाद।
दोस्तों, Pakistan का आर्मी चीफ जनरल बाजवा अमेरिका के दौरे पर है। आपको याद होगा जब Imran Khan की हुकूमत थी तब Pakistan से अमेरिका के रिश्ते बहुत ज़्यादा ख़राब थे। कोई भी Pakistan का आर्मी चीफ से लेकर पाकिस्तानी पीएम कभी भी बाइडन ने कॉल नहीं की थी। अब Pakistan का एक के बाद एक लगातार दौरे हो रहे हैं। Pakistan और अमेरिका, Pakistan चीन और अमेरिका के बीच में बुरा फंस चुका है। चीन Pakistan को पाठ पढ़ा रहा है कि हमारे साथ आपके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और रहेंगे। दूसरी तरफ अमेरिका Pakistan पर दबाव डाल रहा है कि हम आपकी मदद जब करेंगे थोड़ा बहुत रिलीफ चाइना से भी लो। चाइना एक ऐसा देश है जो आपदा में अवसर तलाशता है, लेकिन Pakistan इस चीज़ को जानते हुए भी अनदेखा कर देता है, क्योंकि Pakistan को भीख चाइना से भी लेनी है। इस वजह से चाइना और Pakistan अमेरिका के बीच में Pakistan बुरी तरीक़ा से फंस चुका है। अमेरिका Pakistan के फॉरेन मिनिस्टर से लेकर हर एक व्यक्ति से यही कह रहा है कि पहले चाइना से मदद लो, लेकिन चाइना ऐसा मुल्क है कि छोटे-छोटे मुल्कों को कर्ज जाल में फंसाकर उन्हें बुरी तरीक़ा से तबाह कर देता है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद।